पूरे बिहार में सबसे कम वोटों के अंतर से चुनाव जीत हारने वाले उम्मीदवार थे जीतन राम मांझी जी। जिस भी गैर मांझी लोकसभा उम्मीदवार के खिलाफ चुनाव लड़े हैं उसकी हत्या हो गई है। कोई भी सांसद गया लोकसभा क्षेत्र से तीन बार लोकसभा चुनाव नहीं जीता है और वो रिकॉर्ड इन्हीं के पास है। सिटिंग सांसद होने के बावजूद उनका टिकट कट जाता है जो जो भी जीतन राम मांझी जी के खिलाफ चुनाव लड़ता है। भी कोई कम नेता नहीं थे, कद्दावर नेता थे, अपना पॉलिटिकल कैरियर तबाह कर बैठे। दूसरे ऐसे जनसंघ के बिहार में सांसद थे जिन्होंने लोकसभा चुनाव को जीता था। तीसरा रिकॉर्ड भी इनके पास है। बिहार में जनता दल में फूट पड़नी शुरू हो जाती है, लालू यादव के खिलाफ विद्रोह होना शुरू होता है। तो ऐसा होता क्या है जिससे जिसके कारण कि ये दोनों जनता दल से ही चुनाव लड़ते हैं और दोनों की हत्या होती है। जीतन राम मांझी जी के खिलाफ चुनाव लड़े और अपना पॉलिटिकल कैरियर तबाह कर बैठे। लोकसभा चुनाव 2024 में गया लोकसभा क्षेत्र के बारे में बहुत कम खबरें बन रही है, बहुत कम खबरें आ रही है। और ऐसा अक्सर तब होता है जब उस लोकसभा क्षेत्र पर या तो कोई नामी गिरामी उम्मीदवार नहीं हो या फिर उस लोकसभा क्षेत्र पर मुकाबला बिल्कुल एक तरफा हो। अब गया लोकसभा क्षेत्र से एनडीए की तरफ से जो उम्मीदवार हैं वो नामी गिरामी तो हैं, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, मांझी कम्युनिटी का, मुसहर कम्युनिटी का सबसे बड़ा चेहरा है। तो फिर क्या वहां फिर से जो खबरें नहीं आ रही हैं, इसका मतलब ये मान लिया जाए कि गया में मुकाबला एक तरफा हो चुका है? हो सकता है कि मुकाबला एक तरफा हो, लेकिन महागठबंधन की तरफ से जो भी उम्मीदवार हैं उन्हें भी कम नहीं आंका जा सकता है। कुमार सर्वजीत भी कोई कम नहीं है, बहुत सारे रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ा है। जीतन राम मांझी भले ही बिहार के एक्सीडेंटल मुख्यमंत्री बन गए हो 2014 में, लेकिन आरजेडी उम्मीदवार कुमार सर्वजीत एक्सीडेंटल नहीं है। अपने दम पर कई चुनावी रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं, उनके पिताजी भी सांसद रह चुके हैं गया से ही। और सबसे महत्वपूर्ण बात इस वीडियो का, आज के इस चुनावी सफर का, कि सबसे दिलचस्प है गया दो लोकसभा क्षेत्र, और वो सबसे दिलचस्प इस मामले में, एक मामले में है, जीतन राम मांझी जी का उसका कनेक्शन है, जिसे जानकर आप भी चौंक जाइएगा। जीतन राम मांझी अब तक जिस भी गैर मांझी लोकसभा उम्मीदवार के खिलाफ चुनाव लड़े हैं उसकी हत्या हो गई है, और कोई अगर मांझी उम्मीदवार भी लड़ा है इनके खिलाफ तो उनकी राजनीतिक हत्या हो गई है। एक थे ईश्वर चौधरी जिनकी हत्या उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी, और दूसरे थे राजेश कुमार जिनकी हत्या 2005 में हुई है। और 2024 के लोकसभा चुनाव में आरजेडी की तरफ से जो लोकसभा क्षेत्र के लिए, गया लोकसभा क्षेत्र के लिए उम्मीदवार बनाया गया है, वो इसी राजेश कुमार के बेटे सर्वजीत कुमार को बनाया गया है, जिनके पिता की हत्या 2005 में, पाँच में हुई थी। और ये राजेश कुमार और ईश्वर चौधरी दोनों उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में जीतन राम मांझी के खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं। इसके अलावा जो दो और नाम हैं, हरि मांझी, रामजी मांझी, ये दोनों के दोनों 2014 में जीतन राम मांझी जी के खिलाफ चुनाव लड़े और अपना पॉलिटिकल कैरियर तबाह कर बैठे। उसके बाद फिर 2019 के चुनाव में विजय कुमार मांझी जी चुनाव लड़े इनके खिलाफ, जीतन राम मांझी के खिलाफ, और उनके <coughs> पॉलिटिकल कैरियर खत्म हो गया। सिटिंग सांसद होने के बावजूद उनका टिकट कट जाता है, जो जो भी जीतन राम मांझी जी के खिलाफ चुनाव लड़ता है। और इन हत्याओं का जो हुआ है जीतन राम मांझी के खिलाफ लड़ने वाले उम्मीदवारों का, उनका जीतन राम मांझी जी के साथ भी बहुत गहरा संबंध है, ऐसे बहुत सारे आरोप लगाए जाते हैं। अब जीतन राम मांझी पहली बार जो चुनाव लड़े थे वो बिहार विधानसभा चुनाव 1980 में लड़े थे। उनका पॉलिटिकल कैरियर वहीं से शुरू हुआ था कांग्रेस से, और वो चुनाव वो जीत भी गए थे, फतेहपुर विधानसभा से लड़े थे। फिर उसके बाद फिर उन्नीस सौ पिचासी में भी फतेहपुर से ही लड़े और वो भी जीत गए। लेकिन 1990 के बिहार विधानसभा चुनाव में चुनाव में वो रामनरेश प्रसाद से वो मात्र एक सौ बिरासी वोटों से वो चुनाव हार गए थे। और उस साल यानी कि 1990 का जो चुनाव बिहार विधानसभा का हुआ था, उसमें पूरे बिहार में सबसे कम वोटों के अंतर से चुनाव जीत हारने वाले उम्मीदवार थे जीतन राम मांझी जी। तो चुनाव का हारने का अंतर इतना कम था तो कांग्रेस ने इसको हार नहीं माना, या कोई भी पार्टी इसको हार नहीं मानेगी जहां पे वोटों के हारने का अंतर मात्र एक सौ बिरासी हो। इसलिए जब 1990 में ये चुनाव हुआ, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब बिहार पूरे देश में लोकसभा चुनाव होने लगा तो कांग्रेस ने गया से लोकसभा प्रत्याशी के रूप में जीतन राम मांझी जी को उतारा, क्योंकि उस क्षेत्र में सबसे बड़े कद्दावर नेता तब तक यही उभर चुके थे। क्योंकि कोई भी नेता दो बार लगातार चुनाव जीत चुका हो, मांझी कम्युनिटी का एससी रिजर्व सीट था, मांझी कम्युनिटी का कोई भी दो बार लगातार चुनाव लड़ चुका हो, जीत चुका हो नेता, तीसरी बार भी मात्र एक सौ बिरासी वोट से हारा हो, तो ऐसे में इनसे बेहतर कोई गया लोकसभा क्षेत्र में कांग्रेस के लिए लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए इनसे बेहतर कोई उम्मीदवार नहीं था। अब जीतन राम मांझी जी लड़ रहे थे कांग्रेस से और दूसरी तरफ थी वहां पे जनता दल। अब जनता दल का भी खेल बड़ा गजब है। अब आपको लग रहा होगा कि <coughs> उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में ईश्वर चौधरी भी जनता दल से ही लड़ते हैं और जो आपके राजेश कुमार हैं जिनकी हत्या होती है इन दोनों की, ये भी जनता दल से ही लड़ते हैं। तो ऐसा होता क्या है जिससे जिसके कारण कि ये दोनों जनता दल से ही चुनाव लड़ते हैं और दोनों की हत्या होती है। अब थोड़ा सा आप ईश्वर चौधरी के थोड़ा सा राजनीतिक इतिहास को पकड़िए, वो भी कोई कम नेता नहीं थे, कद्दावर नेता थे। ईश्वर चौधरी वो व्यक्ति थे जो 1971 में पहले ऐसे सांसद थे, दूसरे ऐसे जनसंघ के बिहार में सांसद थे जिन्होंने लोकसभा चुनाव को जीता था, दूसरा। और उसके अलावा आज तक के गया लोकसभा क्षेत्र के इतिहास में इनके नाम एक और रिकॉर्ड है कि कोई भी सांसद तीन बार चुनाव नहीं जीता है। कोई भी सांसद गया लोकसभा क्षेत्र से तीन बार लोकसभा क्षेत्र लोकसभा चुनाव नहीं जीता है और वो रिकॉर्ड इन्हीं के पास है। तीसरा रिकॉर्ड भी इनके पास है। तीसरा रिकॉर्ड ये है कि सबसे ज्यादा वोटों के अंतर से जीतने वाले उम्मीदवार, लोकसभा चुनाव जीतने वाले सांसद यही ईश्वर चौधरी हैं, जो अपना उन्नीस सौ नवासी का आखिरी चुनाव जीते थे तो ये ढाई लाख से ज्यादा वोटों के अंतर से चुनाव जीते थे। और आज तक मोदी लहर आया दो दो बार, लेकिन कोई भी इनके रिकॉर्ड को आज तक तोड़ नहीं पाया है। हालांकि जब ये पहला चुनाव लड़ रहे थे, उन्नीस सौ इकहत्तर का चुनाव लड़ रहे थे, तब ये मात्र सात हजार निन्यान-, सात हजार निन्यानवे वोटों के अंतर से चुनाव ये जीते थे। और उसके बाद फिर लगातार हर चुनाव में इनका जीत का अंतर बढ़ रहा था। उन्नीस सौ नवासी, नवासी आते थे इनका जिन-, चुनाव का जीत का जो अंतर था वो उन-, दो हजार उन्नीस, ढाई लाख वोटों का अंतर हो गया था। लेकिन बीच में ये दो चुनाव हारे हैं, उन्नीस सौ इकहत्तर का जीते, फिर उन्नीस सौ सतहत्तर का लगातार जीते और उन्नीस सौ अस्सी का चुनाव ये हार गए थे। वो ऐसे हारे थे कि आपको अगर याद होगा कि उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में क्या हुआ था कि जनता पार्टी से चुनाव लड़ते थे, जनसंघ का इनके साथ अलायंस था, लेकिन उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में जनता पार्टी में दो हिस्से बट गए थे, एक जनता दल सेकुलर और एक, एक जनता पार्टी, जनता पार्टी सेकुलर और जनता पार्टी। अब उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में जनता पार्टी से जिनका बीजेपी के जनसंघ के साथ अलायंस था उससे लड़ते हैं ईश्वर चौधरी, और दूसरे जो जनता दल जनता पार्टी सेकुलर थी उससे चुनाव लड़ते हैं राजेश कुमार। और दोनों चुनाव लड़ने के कारण क्या होता है कि जो कांग्रेस के विपक्ष वाला वोट है वो इन दोनों के बीच में बट जाता है और इन दोनों के बीच में वोटों का अंतर मुश्किल से चार हजार वोटों का अंतर होता है। और इन दोनों के बीच में जो वोट बंटता है उसके कारण जो तीसरे कांग्रेस के कैंडिडेट थे वो सॉलिड निकल जाते हैं। और यही फिर हाल होता है अगला चुनाव में, यानी कि उन्नीस सौ चौरासी के चुनाव में। वहां पे भी दोनों अलग-अलग लड़ते हैं। ईश्वर चौधरी तब तक बीजेपी बन चुका था तो बीजेपी से लड़ते हैं, और फिर जो राजेश कुमार हैं वो जनता दल जो उसमें भारतीय लोकदल था उससे चुनाव लड़ते हैं। फिर दोनों में चुनाव वोटों का बंटवारा हो जाता है और निकल जाती है कांग्रेस। हालांकि चौ-, चौरासी के चुनाव में तो इंदिरा गांधी का लहर भी था, लेकिन ये जो वोटों का बंटवारा होता है तो लगभग डेढ़ लाख वोट आते हैं इनको, आ, आ, रा-, राजेश कुमार को, और एक लाख चौंसठ हजार वोट, वोट लगभग पैंसठ हजार वोट आता है ईश्वर चौधरी को। और इन दोनों का वोट मिला देंगे अगर आप तो जो जीतने वाले कैंडिडेट हैं उनको ढाई लाख वोट आता है। यानी कि अगर ये दोनों मिलके चुनाव लड़ते तो बड़ी आसानी से अस्सी का भी चुनाव लड़ते और चौरासी का भी चुनाव जीत जाते ये दोनों के दोनों चुनाव। और यही होता है उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में। उन्नीस सौ नवासी का चुनाव आते आते बीजेपी से छटक जाते हैं ईश्वर चौधरी और वो चले जाते हैं जनता दल में, नया नया जो पार्टी बनता है जनता दल, और नवासी का चुनाव में जनता दल से ये चुनाव लड़ते हैं। नवासी के चुनाव में चूंकि जनता दल का अलायंस हो चुका था तो राजेश कुमार चुनाव में नहीं लड़ते हैं, वो बैठ जाते हैं और ईश्वर चौधरी का प्रचार करते हैं। ईश्वर चौधरी का प्रचार करने से ये होता है कि इनको राजेश कुमार का भी वोट मिल जाता है। राजेश कुमार पासवान थे और इनके जो पिता ईश्वर चौधरी थे वो पासी थे, इनका वोट इनको मिल जाता है। और उसके कारण होता ये है कि ये सॉलिड चुनाव जीतते हैं 1989 का, और वो जो ढाई लाख लगभग एक लाख तिरपन हज़ार वोटों से चुनाव जीतते, दो लाख तिरपन हज़ार के अंतर से जो चुनाव जीतते हैं वो आज तक रिकॉर्ड बना हुआ है और वो आज तक रिकॉर्ड टूटा नहीं है। लेकिन उन्नीस सौ नवासी के चुनाव के बाद फिर से जनता दल में टूट पड़ती है। उन्नीस सौ इक्यानवे का चुनाव नहीं, अभी इक्यानवे में, इक्यानवे में टूट नहीं पड़ेगी, इक्यानवे में फिर चुनाव आता है और उस चुनाव में इंटरेस्टिंग घटना घटती है। उस चुनाव में होता यह है कि चुनाव प्रचार के दौरान ईश्वर चौधरी का हत्या हो जाता है। हालांकि उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में भी टिकट मिलता है ईश्वर चौधरी को ही, राजेश कुमार नहीं लड़ रहे होते हैं चुनाव, वो मान चुके होते हैं ईश्वर चौधरी को ही अपना नेता, और वो इंतजार करते हैं अपनी बारी का जब ईश्वर चौधरी का अब चुनाव नहीं लड़ेंगे तो, और उनको मौका मिलता है उन्नीस सौ इक्यानवे में। जब इनकी हत्या हो जाती है चुनाव प्रचार के दौरान, कहते हैं इनके बारे में, ईश्वर चौधरी के बारे में कि अपनी पत्नी का कान का गहना भी बेच करके ये चुनाव लड़ते थे। तो जब ये चुनाव लड़ रहे होते हैं, इनकी हत्या होती है, तो फिर ऑटोमेटिकली जो second most prominent leader Janata Dal के लिए बच जाते हैं वो बच जाते हैं राजेश कुमार, और राजेश कुमार वो चुनाव लड़ते हैं और यही चुनाव वो जीतन राम मांझी के खिलाफ लड़ते हैं। यानी कि जीतन राम मांझी जी पहला चुनाव उन्नीस सौ इक्यानवे में लड़ रहे होते हैं कांग्रेस की तरफ से, और उसी में पहले ईश्वर चौधरी का कैंडिडेट घोषित किया जाता है जनता दल की तरफ से, उनकी हत्या हो जाती है। फिर राजेश कुमार <coughs> उनकी जगह पे चुनाव लड़ने आते हैं और राजेश कुमार की भी हत्या होगी, लेकिन आगे चल के वो चुनाव वो जीत जाते हैं। जीतन राम मांझी जी आज तक सांसद नहीं बने हैं, जब भी लड़े हैं हारे ही हैं। अब इस चुनाव में होता यह है कि अगर आप कास्ट के कॉम्बिनेशन को देखेंगे कि लोगों ने ये आरोप लगाया ईश्वर चौधरी के हत्या के ऊपर, ये अफवाह उड़ाया गया कि ईश्वर चौधरी की हत्या की है नक्सलियों ने, लेकिन अगर आप उस टाइम के सोशल कॉम्बिनेशन को देखेंगे तो ये इसके ऊपर विश्वास करना बड़ा मुश्किल है। वो मुश्किल कैसे है कि जनता दल की तरफ से लड़ रहे थे ईश्वर चौधरी, और जनता दल की तरफ से कौन थे? रामविलास पासवान थे, नीतीश कुमार थे, लालू यादव थे, और दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से थे जो जीतन राम मांझी थे। तो ईश्वर चौधरी जो जनता दल था, नीतीश कुमार थे, लालू यादव थे और रामविलास पासवान थे, इनका नक्सलियों के साथ बैर नहीं था। हम ये नहीं कहेंगे कि दोस्ती था, लेकिन कभी बैर नहीं था इनका। नक्सली को अगर चुनना होता था लालू यादव और रामविलास पासवान और नीतीश कुमार में से और कांग्रेस में से, तो वो इसी कैंप को चुनते थे, जनता दल वाले को ज़्यादा फेवरेबल समझते थे। तो ईश्वर चौधरी की हत्या नक्सली करें ये पचने वाली बात नहीं होती है। कास्ट के हिसाब से भी देखिएगा तो भी वहां पे वही एंगल आता है।
ईश्वर चौधरी को जो सपोर्ट कर रहे थे वो मुसलमान, यादव, पासवान जो खुद थे राजेश जी, राजेश कुमार थे, पासवान उनको सपोर्ट, मतलब दलित, पिछड़ा और मुस्लिम, ये इनका कैंप था ईश्वर चौधरी की तरफ। और दूसरी तरफ था भूमिहार, राजपूत और मुसहर, ये लोग उधर से लड़ रहे थे, जो कि मांझी जी मुसहर के कारण उनका वोट मिलता था, राजपूत और भूमिहार कांग्रेस के कारण उनको वोट देते थे। तो कहीं से भी ये लगता नहीं है कि नक्सली उनकी हत्या कर सकते हैं। बहरहाल उन्नीस सौ इक्यानवे का चुनाव होता है, इस राजेश कुमार जीतते हैं, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे का अगला लोकसभा चुनाव आते आते बिहार में जनता दल में फूट पड़नी शुरू हो जाती है। लालू यादव के खिलाफ विद्रोह होना शुरू होता है, चारा घोटाला का मामला सामने आ जाता है और उसके बाद फिर जो लालू यादव हैं अपनी मनमर्जी करते हैं, कम से कम बिहार के जनता दल के अंदर जो खिचड़ी पक रही होती है। अब उस खिचड़ी पकने में क्या होता है कि सिटिंग सांसद राजेश कुमार को जनता दल से टिकट नहीं देते हैं लालू यादव, अपनी मर्जी से टिकट बांटते हैं और वो टिकट दे देते हैं एक महिला भगवती देवी को, जो बहुत पहले उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में ही शायद वो सांसद वो बनी थी, विधायक बनी थी और उसके बाद फिर उनका राजनीतिक था, इन्वॉल्वमेंट था, पढ़ी लिखी महिला थी, सब कुछ था। महिला बिल पे उन्होंने वृंदा करात के साथ पार्लियामेंट में जब ये उन्नीस सौ छियानवे में जीतेगी तो उन्नीस सौ छियानवे में जनता दल की तरफ से जबरदस्ती लालू यादव ने उनको टिकट दे दिया अपना स्टेटस बनाने के लिए। राजेश कुमार टिकट नहीं मिला, वो नहीं लड़ते हैं चुनाव। लेकिन फिर उन्नीस के चुनाव में, छियानवे में ये हो रहा होता है, संतानवे के चुनाव में क्या होता है, संतानवे आते आते जनता दल और आरजेडी अलग अलग हो जाती है। तो जब जनता दल और आरजेडी अलग अलग हो जाती है, राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी बन जाती है और जनता दल पहले जैसा होता है। तो अंठानवे के चुनाव में फिर से भगवती देवी को आरजेडी टिकट देती है और जनता दल टिकट देती है राजेश कुमार को। हालांकि उस चुनाव में राजेश कुमार तीसरे नंबर पर चले जाते हैं और ऑब्वियस था कि आरजेडी उस समय स्ट्रांग थी पहले नंबर पे, उस समय बीजेपी जीतती है। और फिर से वही होता है कि इन दोनों की लड़ाई में छियानवे का चुनाव राजेश कुमार नहीं लड़े तो भगवती देवी आराम से जीत गई। अंठानवे का चुनाव जैसे ही राजेश कुमार जनता दल के टिकट पर लड़ते हैं, भगवती देवी चुनाव हार जाती है, क्योंकि इनके बीच का, इनका जो वोट था, लालू यादव का जो कैंप का वोट था, मुसलमान, पासवान, आ, आ, आपका यादव और जो दलित वोट था, उसमें बट बट जाता था वो वोट, और जिसके कारण बीजेपी का कैंडिडेट वहां से निकल जाते हैं। पहली बार बीजेपी की यहाँ पे जीत होती है उन्नीस सौ अंठानवे के चुनाव में, क्योंकि जो अपोजिशन का वोट है वो वहां पे बट जाता है। इस अब इस दौरान जीतन राम मांझी जी चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। उस, उसके बाद फिर आता है उन्नीस सौ निन्यानवे का चुनाव। उन्नीस सौ निन्यानवे का चुनाव आते आते समझ गए थे लालू यादव कि राजेश कुमार को इग्नोर नहीं किया जा सकता है, इसलिए राजेश कुमार को आरजेडी ने टिकट दे दिया, भगवती देवी को टिकट नहीं दिया। लेकिन उसके बावजूद राजेश कुमार वो चुनाव हार जाते हैं। बीजेपी उन्नीस सौ निन्यानवे में फिर से जीतती है, क्योंकि बीजेपी का वो लहर था, वाजपेयी जी का लहर, वो याद कीजिए, जो आ, आ, आपका कारगिल युद्ध के आसपास वो चुनाव लड़ा जा रहा था, तो उसमें वो हार गए थे। हालांकि हारने का अंतर बहुत ज़्यादा नहीं था, मुश्किल से इक्कीस हज़ार वोटों से वो हारे थे। इसके बाद फिर आता है दो हज़ार चार का चुनाव। अब चूंकि वो चुनाव हार चुके होते हैं तो उसके बाद फिर उनको वो टिकट नहीं दिया जाता है दो हज़ार चार में, और वो चुनाव लड़ते भी नहीं है। लेकिन आरजेडी दो हज़ार चार में चुनाव जीत जाती है। अगर राम जी को, राजेश जी को चुनाव दिया जाता, टिकट दिया जाता आरजेडी से, तो शायद वो भी चुनाव जीत जाते। तो दो हज़ार चार में वो चुनाव जीतती है आरजेडी और राजेश कुमार अभी जिंदा है, और दो हज़ार पाँच में इनकी हत्या हो जाती है राजेश कुमार की। उस हत्या के ऊपर भी के पीछे क्या कारण था, वही दोबारा आरोप लगते हैं कि नक्सलियों ने इनकी हत्या किया है, हत्या की है। हालांकि ये जो, जो हत्या होती है वो बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान होती है। उसके बाद फिर चूंकि उस समय उनके <coughs> बेटे पॉलिटिक्स में नहीं थे, जो कुमार सर्वजीत हैं, लेकिन उसके बाद फिर वो पॉलिटिक्स में आएंगे। दो हज़ार पाँच का चुनाव जीतते हैं हरि मांझी जी अक्टूबर में गया से। तो वो जब छोड़ते हैं अपना बोध गया से, जब वो छोड़ते हैं, क्योंकि दो हज़ार नौ में हरि मांझी जीत जाते हैं लोकसभा का चुनाव, तो वो जब अपनी सीट खाली करेंगे तो दो हज़ार नौ के चुनाव में हरि मांझी, ये राजेश कुमार के बेटे कुमार सर्वजीत चुनाव लड़ते हैं आरजेडी से, और वो चुनाव वो जीतते हैं, और यहाँ से उनका पॉलिटिकल कैरियर शुरू होता है दो हज़ार नौ में। और उसके बाद फिर अगले ही साल जब दो हज़ार दस में चुनाव होता है, बिहार विधानसभा का चुनाव होता है, तो वो नीतीश कुमार की लहर में वो चुनाव हार जाते हैं। लेकिन फिर पंद्रह में चुनाव होता है, बोध गया से ही फिर से लड़ते हैं, ये महागठबंधन से लड़ते हैं और फिर चुनाव जीतते हैं। दो हज़ार बीस में फिर से ये चुनाव जीतते हैं और यही वो रिकॉर्ड बनाते हैं। हम आपको कुमार सर्वजीत के पॉलिटिकल कैरियर पे एक पूरा डिटेल हम वीडियो बनाएंगे, वो अगला वीडियो आपको देंगे। लेकिन फिलहाल आज जो कहानी थी वो कहानी यही थी कि जो दो बार जीतन राम मांझी जी चुनाव, दो तीन बार चुनाव जीत, लोकसभा का चुनाव अभी तक लड़े हैं इक्यानवे में, और इक्यानवे में उनके खिलाफ दो कैंडिडेट चुनाव लड़े थे, एक ईश्वर चौधरी और दूसरे राजेश कुमार। ईश्वर चौधरी की हत्या चुनाव के दौरान इक्यानवे में ही हो गई, राजेश कुमार की हत्या दो हज़ार पाँच में हो गई। फिर उसके बाद फिर जीतन राम मांझी जी दो हज़ार चौदह में चुनाव लड़ते हैं लोकसभा का चुनाव, और उस लोकसभा चुनाव में ये हार जाते हैं चौदह में, तीसरे नंबर पे जाते हैं। लेकिन पहले और दूसरे नंबर पे जो कैंडिडेट होते हैं दो हज़ार चौदह के चुनाव में, हरि मांझी और रामजी मांझी, दो हज़ार 2019 के चुनाव में इन दोनों को, इन दोनों का टिकट काट दिया जाता है। बीजेपी भी टिकट नहीं देती है, आरजेडी भी टिकट नहीं देती है, यानी कि एक सिटिंग सांसद का टिकट काट दिया जाता है, जो कि बड़े आश्चर्य की बात होती है। और उसके पीछे ये कारण है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जीतन राम मांझी जी का भदवी है कि जिस जो भी इनके खिलाफ चुनाव लड़ता है, चाहे वो जीते चाहे वो हारे, उसका पॉलिटिकल कैरियर ही खत्म हो जाता है। 2014 में जैसे कि हुआ, जो जीते उनको भी टिकट नहीं मिला, जो हारे उनको भी नहीं टिकट मिला। जीते थे हरि मांझी जी बीजेपी से, हारे थे रामजी मांझी जी आरजेडी से, इन दोनों को नहीं मिला के टिकट। उसके उसके बाद फिर नेक्स्ट ईयर 2019 का चुनाव देख लीजिए। 2019 के चुनाव में जीतन राम मांझी जी फिर से लड़ते हैं हम की तरफ से, महागठबंधन की तरफ से, और बीजेपी के जो कैंडिडेट थे विजय कुमार मांझी एनडीए की तरफ से, जेडीयू से चुनाव लड़ते हैं वो, उनसे वो हार जाते हैं। लेकिन अब 2024 का चुनाव देख लीजिए, 2019 के चुनाव में विजय कुमार मांझी चुनाव जीतने के बावजूद उनको टिकट नहीं दिया जाता। इस बार 2024 में कुमार सर्वजीत को दिया जा रहा है, उधर जीतन राम मांझी जी चले गए हैं। तो अभी तक का जीतन राम मांझी जी का पॉलिटिकल कैरियर गया लोकसभा क्षेत्र का यही है कि जब जब वो चुनाव लड़ते हैं, जो भी उनके विपक्ष में खड़ा होता है, जो भी पहले नंबर पे हो दूसरे नंबर पे हो, जीते हारे, या तो वो स्वर्ग सिधारते हैं और या नहीं तो फिर उनका पॉलिटिकल कैरियर ही खत्म कर दिया जाता है। अगले एपिसोड में बहुत जल्दी हम मिल रहे हैं और आपको हम बताएंगे कुमार सर्वजीत की पूरी कहानी और कैसे जीतन राम मांझी जी उनको इग्नोर नहीं कर सकते हैं इस लोकसभा चुनाव में। बने रहिए News Hunters के साथ खबर के पीछे की सभी खबरों के लिए। नमस्कार।